आप देख रहे हैं Global India TV. नमस्कार, मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं Global India TV. आइए आपको ले चलते हैं आज की बड़ी खबरों की ओर। राऊ नगर परिषद में भाजपा से महिला सीट पर वार्ड क्रमांक नंबर सात के पूर्व पार्षद रहे विजय पाटीदार की धर्मपत्नी पप्पी पाटीदार को टिकट दिया गया। शिक्षित, ऊर्जावान महिला दावेदार है इस बार मैदान में और इन्हीं के सामने कांग्रेस से पुष्पा उमेश वर्मा को लड़ाया जा रहा है। टक्कर कितनी जोरदार है, ये राजनीतिक गलियारों में चर्चा का विषय है। यहाँ पूर्व पार्षद रहे विजय पाटीदार सांस्कृतिक मंच पर हमेशा जुड़े रहे, लोगों के बीच में सक्रिय और सुलझे विचारों वाले व्यक्ति है। देखिए खास रिपोर्ट, इमरान मंसूरी, संवाददाता राऊ।
जैसे जैसे चुनाव नज़दीक आते जा रहे हैं वैसे वैसे प्रत्याशियों की भी रोज़ नए नए तरीके के वर्जन आते हैं। लेकिन आज हमारे साथ में Global India न्यूज़ पर है वार्ड क्रमांक नंबर सात के पूर्व पार्षद रहे विजय पाटीदार जी और उनकी धर्म पत्नी पप्पी पाटीदार जी। तो आइए हम मिलवाते हैं। तो सबसे पहले हमारे चैनल में आप दोनों का स्वागत है, वंदन है, अभिनंदन है।
नमस्ते, धन्यवाद।
धन्यवाद।
सर, मेरा प्रथम सवाल ये है कि आप पिछले पाँच से सात साल में यहाँ के पार्षद रहे हैं, वापस भारतीय जनता पार्टी के संगठन ने विश्वास करके महिला सीट होने की वजह से यह टिकट दिया है। अब इस पे वापस हमको काम करना है तो वो आपकी रूपरेखा कैसे रहेगी, और दूसरा ये है कि आपका जो पाँच साल का रिपोर्ट कार्ड है वो किस प्रकार का रहा जनता के लिए?
देखिए, पाँच साल के लिए लोगों ने मुझे चुना था, लेकिन दुर्भाग्य से बीच में कोरोना काल हुआ। हम पिछले ढाई साल से पार्षद नहीं हूँ, तो जो पाँच सात दस परसेंट काम मेरे रह गए जो मेरे एजेंडे में थे, वो ही नहीं हो पाए हैं। तो उन कामों के अलावा भी मेरी प्राथमिकता रहेगी, मेरे वार्ड के ठीक पास से एक पुराना अपना कान्ह नदी का नाला निकलता है। मैं अगले पाँच सालों में ये आपसे वादा करता हूँ कि वहाँ पर एक बढ़िया फव्वारा फाउंटेन के रूप में, इससे बढ़िया उसको झील के रूप में विकसित करने का मेरा संकल्प है, उसको मैं ज़रूर पूरा करूँगा मेरी धर्मपत्नी के साथ में।
अगला सवाल मेरा भाभी जी से है। भाभी जी, आप जब जनताओं के बीच में जा रहे हैं आपके वार्ड में, तो वहाँ के आपके जो मतदाता है उनका रुझान किस प्रकार का है?
बहुत अच्छा है, जनता का खूब आशीर्वाद और प्यार मिला है हमें।
क्या लगता है भाभी जी इस बार आप ये आपको ये सीट सरल लग रही है कठिन लग रही है इस बार?
बहुत सरल है और भारी महत भारी बहुमतों से हम जीतेंगे।
अगर आप जीत कर नगर परिषद में जाते हैं तो वहाँ पे महिलाओं की समस्या को किस प्रकार समझेंगे, किस प्रकार निराकरण करेंगे?
मैं एक महिला हूँ, इसलिए मैं महिलाओं की समस्या को समझ सकती हूँ। मैं उनकी समस्या को समझूँगी और उनका पूरा काम करूँगी।
अगला सवाल सर मेरा आपसे रहेगा कि यहाँ की जितनी भी जनता है उनके बीच में जा रहे हैं तो मूलभूत सुविधा के लिए वो कौन-कौन सी डिमांड कर रहे हैं कि हमें ये परेशानी है या नहीं, और कौन से विकास कार्य छूट गए?
देखिए, मैं फिर बोल रहा हूँ कि हर कोई से भी, चाहे विधानसभा चुनाव हो, लोकसभा चुनाव हो, हर पार्टी के एजेंडे में ये एक चीज़ रहती है कि आखिरी के साल में उसके जो बड़े बड़े कार्य रहते हैं और जो भी बचे हुए काम रहते हैं वो सब आखिरी के साल में हमको करने रहते हैं और हम पूरे प्रण प्राण से जुड़ जाते हैं। लेकिन ऐसा दुर्भाग्य था कि आखिरी के चौदह महीने जो हमारा गोल्डन टाइम था, मतलब आप ये कह सकते हैं कि हमने सिर्फ साढ़े तीन साल ही सरकार चलाई है और आखिरी के चौदह महीनों में एक दुर्भाग्य रहा कि कांग्रेस सरकार आ गई, उन्होंने कोई भी फंड रिलीज़ नहीं किया। अभी भी आप हमारे ठेकेदारों से पूछेंगे तो आपको पता चल जाएगा उनका अभी भी पेमेंट रिलीज़ नहीं हुआ है। तो वही मात्र काम रह गए हैं और उन सब कामों को और उससे बढ़ कर के हमारे पास विज़न है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का विज़न है और भारतीय जनता पार्टी का सीजन है। हम ही काम कर सकते हैं और हम ही करेंगे और निश्चित रूप से करेंगे।
सर, वार्ड क्रमांक नंबर सात अयोध्या कही जाती, इस बार कांग्रेस पार्टी से भी कद्दावार नेता उतरे हैं, तो इस मुकाबले को हम किस प्रकार देखेंगे?
देखिए, वो बहुत कद्दावर नेता है, मेरे बड़े भाई हैं, लेकिन वो कद्दावर हैं धन बल में। वो कभी किसी के कोई सुख दुख में मुझे बहुत नज़र नहीं आए। कोरोना काल में कहीं आप बता दें, मेरे इस वार्ड क्रमांक सात के एक एक घर में जा कर के पूछ रहे हैं कि कहीं कोरोना काल में वो कहीं नज़र आए क्या? कहीं आपको चूँकि पार्षद एक छोटी सी इकाई होता है तो कहीं नाली साफ करते हुए दिखे क्या? आज जो है वो दिख रहे हैं। और मैं ये भी कहना चाहता हूँ आपके माध्यम से कि जो आठ दिन दस दिन पहले से पूरी रावनगर कांग्रेस कमेटी रावनगर में चिल्ला रही है बार बार कि हम बदलाव करने जा रहे हैं, तो पिछले पाँच साल के चुनाव के बाद ढाई साल और मिले थे। इनके पास तो समय था कि ये हमारे, चूँकि विपक्ष का काम होता है कि मुद्दे उठाना, प्रदर्शन करना। आप मुझे बताइए कि कांग्रेस के हमारे बंधुओं ने कितने प्रदर्शन किया? उनको लग रहा था ना कि नगर में बहुत समस्या है, तो उन्होंने क्या नगर की जनता के लिए कोई आवाज़ उठाई क्या? और किस बात से उनको वोट देंगी जनता? जो लोग घर में सोए हुए थे और आज बोल रहे हैं कि बदलाव होने वाला, तो वो निश्चित रूप से झूठ बोल रहे हैं। वो पूरा चुनाव यहाँ आप देख रहे हैं, सिर्फ जीतू पटवारी जी लड़ रहे हैं। कांग्रेस कमेटी कहाँ चुनाव लड़ रही है?
क्या लगता है सर, इस बार पंद्रह ही वार्डों में कितने आपके पार्षद जीत के आ रहे हैं नगर?
मैं अति विश्वास से बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ, मैं एक जन नेता हूँ, जमीन से जुड़ा हुआ भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हूँ और मुझे हृदय की गहराइयों से मैं आपको एक बात बोल रहा हूँ कि पूरी भारतीय जनता पार्टी की लहर है, पंद्रह के पंद्रह ही वार्ड हम चुनाव जीत रहे हैं और निश्चित रूप से जीत रहे हैं। ये परिणाम आपको सत्रह जुलाई को पता चलेगा।
तो ये थे हमारे साथ वार्ड क्रमांक नंबर के पप्पी पाटीदार जी, विजय पाटीदार जी पूर्व पार्षद, और मैं ग्लोबल इंडिया न्यूज़ के लिए संवाददाता इमरान मंसूरी राव से।